है है फ्रेंड्स वेलकम तो दे चैनल आए थिंक यह जो क्याट और कर रिस्ता है यह बहुत लिए क्यार रहा है क्योंकि जब गर्वार को मुलता है कार के साथ उसके साथ इसको थोड़ा छेखरने करने में इसको माजा यता है मैंने भी प्रॉब्लेम हैज किया साहिद आपने भी किया होगा तो मैंने बहुत सारे यूट्यूब में भी दिखा और गूगल भी किया तो उसमें जो टोबाक हो है और साड़ा यह क्या होता है रैट किलारी ऐसा कुछ करके उन्होंने बताया था लेकिन उसे मेरे को फैदा मिला नहीं मैंने 3M का जो रैट किलार है वह भी का पूरा जो इंसुलेशन और वायर बागेरा थे उन्होंने काट करके पूरा खतम ही कर दिया था तो फीड वो सर्विस सेंटर में फिक्स करना पड़ा था तो आप जिसके साथ भी यह प्रोब्लेम है काड में रैट से तो आप इस प्रोडक्ट को एक बार इस्तमल करके दे गाड़ी इंजिन जब हीट हो तब मत यूज कीजिए और यानि कि इसको यूज करने के तिन घंटा आपको गाड़ी यूज करने से तिन घंटा पहले और यूज करने के तिन घंटा बाद ही इसको अप्लाई की दिजिए कहां कहां प्लाई करना है आपका डोर का नीचे जो ह बेल्ट या वायर के उपार मत स्प्रेख की जब कीजिए कीविए इसका स्मेल बहुती स्ट्रॉंग है तो इन्जिन बे में पूरा करने से पूरा का फैल जाता है तो इसको इसको इस्ताबल करने के टाइम एक ही बात अटेंटिव रहना है कि काड अगर कूल है अगर ये काड अगर इंजिन बहुत ज्यादा होट है उस तेम यह एपलाई किया जाए तो साइद कोई भी मुशिबात आ सकता है तो ऐसा मत कीजिए और इसको इस्तिमाल करने के बात साइद आपको डिफ्रेंस पाता चल जाएगा और कार को कभी भी अंधेरे में नहीं रखिए ऐसा जगे प अगर इस तो आप करेंडली एक बार इसको इस्तफल करके देख सकता हो इसका प्राइस भी बहुत ज्यादा नहीं है इसको अगर यह कोई पेड या बाइस रिव्यू नहीं है मैं बहुत दिन से इसको यूज कर रहा हूं और मेरे को वेनिफिट मिल रहा है तो इसलिए मैंने सोचा यह आपके साथ सेयर किया जाए या अगर यह वीडियो आपको इंफर्मेटिव लागी और इससे आपको प्साइदा मिलता है तो करेंटली इस वीडियो को सेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए थेंक्यू